हेलो दोस्तों, Ayurvedic Medicine Tips में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे पतंजलि divya vasantkusumakar ras के बारे में। दोस्तों, आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरा channel Ayurvedic Medicine Tips subscribe कीजिए, जिससे मेरे न्यू वीडियो आपको मिलते रहेंगे। divya vasantkusumakar ras यह हृदय को बल देने वाला, शक्तिवर्धक, बहुमूत्र, हर प्रकार के प्रमेह, सोम रोग, श्वेत प्रदर, योनि तथा गर्भाशय की खराबी, सभी शिकायतों को दूर करने वाला उत्तम तथा अद्भुत रसायन है। वीर्य की कमी से उत्पन्न क्षय रोग की यह बहुमूल्य दवा है। इसके सेवन से हृदय एवं फेफड़ों की कमजोरी, शूल तथा दिमागी कमजोरी, भ्रम, याददाश्त की कमी, नींद न आना, जीर्ण, रक्तपित्त, कफ, खांसी, श्वास, संग्रहणी, रक्त प्रदर, श्वेत प्रदर, खून की कमी और बुढ़ापे में रोग निवृत्ति के बाद की कमजोरी दूर होती है। मधुमेह रोग की यह प्रसिद्ध औषधि है। divya vasantkusumakar ras की सेवन विधि व मात्रा है एक से दो रत्ती तक मक्खन, मलाई, शहद या दूध के साथ सुबह शाम सेवन करें। दोस्तों, आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो मेरा channel Ayurvedic Medicine Tips subscribe कीजिए। एक बार फिर मैं आपके लिए अच्छा सा वीडियो लाऊंगा, तब तक देखते रहिए एवं शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।